ग्रुप आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि CGPSC MAINS 2023 का परीक्षा चल रहा है, जिसमें 2023 को 17 जून को आज एग्जाम लिया गया था, जिसमें CGPSC MAINS का जीएस का थ्री और कुल टोटल नंबर अगर देखें तो जीएस का टोटल पाँचवें नंबर का यह क्वेश्चन पेपर है, जिसमें छत्तीसगढ़ इकोनॉमिक्स के साथ ही इंडिया के इकोनॉमिक्स सामाजिक परिदृश्य के महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं और छत्तीसगढ़ के योजनाएँ से संबंधित प्रश्न इसमें पूछे गए हैं। देखते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न आए हुए हैं, उनका एनालिसिस करेंगे और किस बुक से और किस कोचिंग का जो नोट्स है जो काफ़ी बेनिफिट मिलेगा आपको पढ़ने से और वहाँ से प्रश्न सीधे पूछे जा रहे हैं। जैसे कि पहला प्रश्न आप देख पा रहे होंगे, मानव विकास सूचकांक से आप क्या समझते हैं। आपको हम अंत में बताएंगे कि किस प्रकार से रणनीति बनाकर आप चल सकते हैं इन प्रश्नों को हल करने के लिए, कौन से नोट्स आपको पढ़ने चाहिए और किस कोचिंग का नोट्स सबसे ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। पढ़ने के बाद आपको ऐसा लगे कि इन प्रश्नों को हल किया जा सकता है या उत्तर दिया जा सकता है। पहला प्रश्न बहुत ही आसान प्रश्न है, रिपीट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है कि मानव विकास सूचकांक से आप क्या समझते हैं। भारत में रंगराजन समिति के अनुसार 2011-12 की गरीबी रेखा से नीचे रह रहे ग्रामीण शहरी कुल जनसंख्या का अनुपात कितना था। नगद आरक्षित अनुपात से आप क्या समझ सकते हैं। कैश रिजर्व रेशियो बहुत ही सिंपल प्रश्न होते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के शाख नियंत्रण की विधियाँ कौन कौन सी है। 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ में अनुसूचित जातियों के अधिकतम प्रतिशत वाले 10 जिलों के नाम लिखने के लिए आया था। छत्तीसगढ़ शक्ति स्वरूपा योजना क्या है। शक्ति स्वरूपा योजना अभी चालू किया गया था। छत्तीसगढ़ के आर्थिक सर्वेक्षण 22-23 के आधार पर सकल राज्य घरेलू उत्पाद में कृषि उद्योग सेवा क्षेत्र का प्रतिशत कितना था। छत्तीसगढ़ में बिहान योजना क्या है, बहुत ही अच्छा प्रश्न आया हुआ है। तराई और भावर क्या है, तो इसमें भूगोल के प्रश्न भी पूछे जाते हैं, सीजी भूगोल और इंडिया भूगोल के महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं। तो तीन पार्ट इसमें होते हैं, सामाजिक परिदृश्य छत्तीसगढ़, इंडिया सीजी भूगोल और इंडिया सीजी भूगोल दोनों का भूगोल होता है। इसी के साथ ही इंडिया इकोनॉमिक्स और सीजी इकोनॉमिक्स के महत्वपूर्ण प्रश्न तीन पार्ट के अंतर्गत पूछे जाते हैं। तो इसमें हम देखेंगे कि तराई और भाबर क्या है। अरब सागर में स्थित द्वीपों के नाम बताइए। भारत की लाल मिट्टी के महत्वपूर्ण क्षेत्रों और विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। भारत की उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों की विशेषताओं और महत्वपूर्ण क्षेत्रों को लिखिए। मैंगनीज और बॉक्साइट के उपयोग क्या होते हैं। अलसी तेल के बहुआयामी उपयोग बताइए। अब इसमें छत्तीसगढ़ के भूगोल के बारे में पूछा गया है कि गड़िया पहाड़ का विवरण दीजिए, कहाँ पर स्थित है उसके बारे में। मदकू द्वीप का संक्षिप्त विवरण दीजिए। शिवरीनारायण के महत्व पर प्रकाश डालिए। लौह अयस्क के प्रमुख प्रकारों के नाम लिखिए। माँ दंतेश्वरी शक्कर कारखाना कहाँ स्थित है इसके बारे में आपको बताना था। नेक्स्ट है, दूध नदी कहाँ प्रवाहित होती है। छत्तीसगढ़ में बाढ़ योजना का संक्षिप्त विवरण दीजिए। सीपत विद्युत संयंत्र का संक्षिप्त विवरण दीजिए। इसके साथ ही भारत में राष्ट्रीय आय की धीमी वृद्धि के मुख्य कारण क्या हो सकते हैं और राजकोषीय नीति में प्रमुख उद्देश्य बताइए। तो ये जो प्रश्न है छत्तीसगढ़ के आप पढ़ सकते हैं। सीजी का कोचिंग का मटेरियल के साथ साथ ही आपको महत्वपूर्ण रूप से महत्वपूर्ण बुक भी पढ़ना पड़ेगा, जो बुक आते हैं छत्तीसगढ़ के। दूध नदी कहाँ से प्रभावित होती है? छत्तीसगढ़ में बाड़ी योजना का संक्षिप्त विवरण दीजिए। सिमपत विद्युत संयंत्र का संक्षिप्त विवरण दीजिए। भारत में राष्ट्रीय आय की धीमी वृद्धि का मुख्य कारण क्या था? राजकोषीय नीति के प्रमुख उद्देश्य क्या था? छत्तीसगढ़ सरकार के गोधन न्याय योजना को समझाइए। ये सी जी अगर हम बात करें तो अर्जुना कोचिंग सेंटर का बहुत अच्छा होता है, जिसमें कि छत्तीसगढ़ के जो महत्वपूर्ण इकोनॉमिक्स के पार्ट और इंडिया के पार्ट के जो रहते हैं वे काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, उनसे आप सहायता ले सकते हैं। छत्तीसगढ़ सरकार की गोधन न्याय योजना को समझाइए। छत्तीसगढ़ के ग्रामीण साख के गैर संस्थागत स्रोतों का वर्णन कीजिए। छत्तीसगढ़ में महिला और पुरुष का लिंगानुपात क्या है तथा भारत के अन्य राज्यों में इसका क्या स्थान है? भारत में सीमेंट उद्योग के स्थानीयकरण के कारकों का वर्णन कीजिए तथा इसके वितरण का विश्लेषण कीजिए। कोंकण के मैदान का विस्तार एवं विशेषता क्या है? कुनो अभ्यारण्य की स्थिति और विशेषताओं पर वर्णन कीजिए। कुनो अभ्यारण्य के बारे में पूछा गया है। केशकाल घाटी की विशेषता लिखिए। छत्तीसगढ़ में गोदावरी प्रवाह क्रम की प्रमुख नदियों का वर्णन कीजिए। चंद्रखुरी कहाँ स्थित है, इसका महत्व बताइए। दंडकारण्य क्षेत्र में कोदो कुटकी के उत्पादन और वितरण का वर्णन कीजिए। उदयंती अभ्यारण्य का संक्षिप्त विवरण दीजिए। भारत में निजी क्षेत्र के महत्व का वर्णन कीजिए। सार्वजनिक राजस्व के मुख्य स्रोत क्या हैं, उनकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। छत्तीसगढ़ राज्य में सहकारिता की चुनौतियों समाधान में अपने विचार दीजिए। मोटे अनाजों का उत्पादन भारत के लिए क्यों आवश्यक है? भारत में श्वेत क्रांति के उद्देश्य और महत्व को परीक्षण कीजिए। छत्तीसगढ़ में सीमेंट उद्योग का वर्णन कीजिए, कहाँ कहाँ है। सामरी पाट का वर्णन कीजिए। रविशंकर सागर परियोजना का वर्णन कीजिए। निश्चित रूप से काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। इन सभी प्रश्नों को आपको डिटेल में पढ़ना होगा और लगभग सौ शब्दों में लिखना होता है तो निश्चित रूप से बन जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में खनिज तेल की वितरण की व्याख्या कीजिए अथवा भारत के खाद्यान्नों के निर्यात की वर्तमान स्थिति क्या है। खनिज तेल कहाँ कहाँ से मिलते हैं, उन सभी क्षेत्रों को इसमें बताना था। भारत में बेरोजगारी की प्रकृति एवं कारणों की विवेचना कीजिए। छत्तीसगढ़ राज्य के राजस्व और पूंजी खाता में व्यय संरचना को स्पष्ट कीजिए। तो भारत में बेरोजगारी की प्रकृति क्या है, उसके कौन कौन से कारण हैं, उनकी विवेचना करने के लिए बताया गया था। एक सौ पचहत्तर शब्दों में डिटेल आपको इसमें लिखना था। बस्तर के प्रमुख जनजाति समूह कौन से हैं? अबूझमाड़िया जनजाति का वर्णन कीजिए अथवा बैलाडीला पहाड़ियों का विस्तार एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व को स्पष्ट कीजिए। तो बस्तर के प्रमुख जनजाति समूह कौन कौन से हैं, उन समूहों को सबको लिखना था। इसके साथ ही अबूझमाड़िया जनजाति का थोड़ा सा इसमें डिस्क्राइब कर देना था। तो पंद्रह में पंद्रह नंबर नहीं तो कम से कम दस नंबर आपको यहाँ पर प्राप्त हो जाते हैं। तो इस प्रकार के बहुत ही अच्छे प्रश्न पूछे गए थे। ऐसा कोई प्रश्न नहीं था जो आपके नोट्स या पुस्तक के बाहर से हो या सिलेबस के अंदर से ना हो, सभी सिलेबस के अंदर से हैं, आपको पढ़ने की ज़रूरत है। निश्चित रूप से आप यदि सभी क्वेश्चन में कुछ न कुछ बेहतर करेंगे तो निश्चित रूप से आप सफलता पाएंगे। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।